नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि माता राने के शिर्वाशी भगवान भोले नात के शिर्वाशी और अपने शुद्येव के शिर्वाशी आप बहुत अच्छी होंगे जिया दोसों दोसों हम आप शुभी को बता दी कि आज की इस वीडियो में हम आप के आने वाले एक अच्छे पल्शी अवगत कराने वाले हैं जिहां दोसों जिनें शुन कर आप भी कहेंगे कि धन्य हो माता लक्ष्मी, धन्य हो भोले नात और धन्य हो हमारे इस्ठदीव जिनोंने हमें इतने अच्छे मूं के दीए, जिहां दोसों हम आप शुभी को बता दी कि जो खुशगबरी अब आप शुभी के जुनकाल में आपको परापत होने वाले हैं दोस्तों वाकई में ये आपके लिए कल्पनाओं में बहने की बात होगी जिया दोस्तों आप यकीन तो नहीं करेंगे लेकिन दोस्तों अगर आप बातों को ध्यान से सुनेंगे तो दोस्तों सुनकर आँखों में आपके आँशों जाएंगे कि दोस्तों सचाई इसमें ऐसी ह है कि सुनकर आपको यकीन दिल से होगा जियां दोस्तों शाथी वीडियों में हम कुछ ऐसे ज्ञान की बातें बताएंगे जो कि दोस्तों आपके जीवन के लिए आपके आने वाले भाईश के लिए बहुत यदा मेहत पुरूंगे हर एक मुर्श्किल प्रस्तितियों में यहा आपका शाथ देगा तो दोस्तों सभी बातें बहुत यह गहरी तरीके शिम आप श्रू को बताने वाले हैं गरहों की गोशर पर्निमित जो भी गरहों की तरती होगी निकर उशार आई शाम से आप श्रू की जुनकाल में जो मालक्षमी भूले नास शंकेत देने वाले हैं इन शेवी आप आउगत कराने वाले हैं तो दोस्तों कूल मिला करके हैं तो आज का यह वीडियो गरह गोशर परनिमित आप श्रू की जीवन सेली के रिए बहुत यदा लाप प्रद हों की इन्हें अंत तक देखना आपका दायत होगा जया दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं शेपहले दोस्तों शौर परतम मातह सिसंक शुक्त है शचते भगते हैं शुक्त में स्क्याक के कि आज शाम श्याप शिव की जुनकाल में मालक्षमी और भुलिनाथ बहुत अच्छा परिवर्तन करने वाले हैं जिया दोसों दरशल दोसों आपकी जानकारी के लिए बता दे कि गरहों की बदलती चाल में जब भी इश्वर का शुरुबाद आता है तो दोसों उनके भक्त क यह था शंबव लाब की प्राप्ते आउश होती है जिया दोसों बातों को बहुत यदा गौर्श सुने दोसों यह आपके जूनके सबसे अच्छे पल है जिया दोसों अगर आप यह पल को ही गवा देंगे तो दोसों इस वर भी इन से नाकुस हो जाता है कि हमारा भक्त ने हमारे इस मूखे को ठुगला दिया कि अजो इस दर्ति प्रश भी लोगा है और जोसों उनकी गन्ना वा उनके कर्म शेह करते हैं जिया दोसों इस ली तो दोसों इस दर्ति पर आपिसे बड़े बी इंसान होंगे और आपसे छोटे बी इंसान होंगे भक्त वाद उन्हें फ करें जो हम उपाई इस वीडियो में बताने वाले हैं जो आपको शावधनिया विशित बताने वाले हैं इन्हें आप बहुत यदा गौर्ष दोस्तों क्यों बगवान भुलनात और मालक्षमी का जो परम शुभयोग है यह में निर्मित हो चुका है जो कि आपकी कुंडली के आपकी राशी के लिए भागय बदलने के कारक मानने जाती हैं और तो दोसओं इन्हे हैं को कौर्ण से विशन रखने होंगी और दोसों आश। साम से आपको बहुत यदा लाब की प्राप्त होगी वह कहते हैं कि बेठे बेठे राजा बन जाएंगे तो यह बाते में ही अच्छे लगते हैं जो भक्त के हम अच्छे दिन लाते हैं तो दोसों उनकी हम प्रेक्षा भेश लेते हैं जिए दोसों अगर आपके रिए साम से सुब समय है तो दोसों इनमें आपको कुछ विज़ेस बातों का जरूरी ध्यान रखना होगा जो कि दोसुं इस वीडि आपको गर्व होजाए कि मेरे बिना तो यहां काम चल ही नहीं शकता तब आप अपने घर की दिवारों पर टंगी अपने प्रोजों की तश्विर की तरफ देख लेना तदा सोचना कि क्या उनके जाने से कोई काम लुका है जबाव आपको शुवता ही मिल जाएगा चोराश श्रीकिशन का ग्यान अगर आपको पश्रंद आया हो तो दोस्तों विडियो को एक प्यारा चलाइक जरूरी करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स मिलिक दें जैश्रीकिशना रादे रादे तो आई दोस्तों से के शात बात करते हैं कि आज शाम से गरों की जो बदलती चाल को अंद तक जरूर ही देखिएगा तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों सुक्र का गोचर होने ची यश में आप खुद को हर मोके पर शक्रिय अवस्था में पाएंगे जिसके चलते आपकी काम करने की जो है समझ में निखार आएगा और आप हर कारियों को शमय से पहले पूरा करने के लिए तैयार रहेंगे वह दोस्तों इन दुनों में अगर आपकी नेगेटिव के लिए कर बात करें तो शमय वह फिर परिस्थिती को देखते हुए आपको कारे करना चाहिए अपने घर परिवार के सदस्यों पर पूर्ण विश्वास करते हुए आपको यश सकती और आत्मबल्द से पस्तिती पर विजय पाने का शमय होगा दोस्तों जो इस्तितियां आपके लिए अभी विप्रित लग रही है उनमें आप अपने लिए शकारत्मग जो है फल ढूंड पाएंगे लेकिन कुछ शमस्याएं हैं जिनको हैंडल करने में सक्चम नहीं र प्रयास करें और बहुत आपकी कारियों कि शहर्णा करेंगे पौस आपकी काम को देखेंगे और उनसे संतुष भी रहेंगे दोस्तों यह जो समय कार्षेतर के लिए बहुत ही अम रहेगा इस दोरन आप मन लगाकर अपने कार्यों को पूरा करेंगे आप सही उजनाइब ब कदम बढ़ाएंगे उनमें सफल भी आप यह में हो सकते हैं के वल आप यह में पर्यास जारी रखें वज़स्तों इन दिरों में आपकी लब लाइब को लेकर बात करें तो आपकी प्यार की रिष्टे में एक जादू एसास चाहरा है इसकी खुब सुरुति आप यह में जो है योग बन रहे हैं या फिर कोई अध्यात्मी के आप पुष्टक यह में पढ़ सकते हैं दोस्तों यह जो है समय है अनावश्य गूरूप से किसी पर आप अधिकार जमने का प्रयास बिल्कुल ना करें इससे जो आपकी रिस्ते पर इनका असरप्र सकता है और आपका रिस्त की से स्फ़ास की समस्या भी उत्पन होष्टक एंट दोस्तों यह में आपका जो भागिशाली रंग रहेंगा आश्मानी और भालगिशाली अंक रहेंगा नौट त वह दोस्ते यश्ची में हापके ऐस रिचनातमक्टा की खूब पर शन साहोगी और आपको परतिश्था भ पर निर्वर होंगे क्योंकि अन्य लोग आपके कारियों को पूरा करने के लिए जो है प्रयाशों को पहचान नहीं पाएंगे गिनेजी कहते हैं कि भागे पर भरुषा नहीं करें क्योंकि कर्म आपके भागे को परभाशित करता है अपने उपर भरुषा रखने से आप निस्चित रूप से लंबे शमित तक सकात्मक परिणाम प्राप्त करेंगे गनेजी प्रेरित करते हुए कहते हैं वह दोस्तों यह श्रमें आपकी पारिवर्वर्ग जीवन की बात करें तो अपने प्यार को व्यक्त करने की ख्याल से ही आपका दिल तेजी से धड़क ने लगीगा आप उसे अपनों तोफा दोरा गदगद कर सकते हैं दोस्तों यह श्रमें आप पहले अपने पीर की चाहतों को जाने यदि आप उसके साथ एक दिर्ग कालिक परतिबत्ता बनाना चाहते हैं तो दोस्तों यह श्रमें हैं आप अपनी साथी का पसंद या फिर नापसंद का ख्याल रखें गनेज जी ऐसा कहते हैं वही दोस्तों यश्र में आपकी आर्थिक स्थिति के उले कर बात करें तो भगे आपके वित्य मामलों पर भागे शाली रहेगा खर्चों के प्रति आपका जो शकारत्मक्त दिश्टी कौन आपको शही निरे लेने में यश्र में मदद करेगा यश्व में आप कुछ भी खरीदने या फिर बेचने के लिए चानबिन करेंगे वहें दोस्तों यश्व में आप अपने परयासों के जरिये वांचित परिणा भी प्राप्त करने के लिए तत पर रहेंगे भागे की देवी आप पर महरमान हैं दोस्तों आपका मूड एक उंचा जो है श्विंग लेगा और स्वास्त यश्व में ठीक रहेगा वहें दोस्तों यश्व में अधिकारिक और मन भालाने वाली मरंजक यात्रा हैं आपके लिए शुखत और रुप्योगी शावित होंगी दोस्तों इन दिनों में आप सकार्तम रूप आपके लिए आजपास के लोगों को परवायत करेगा यश्व में बोलते समय और वित्ति लेंदेन करते समय आप साधनी बरते हैं इसकी जरुरत होगी दोस्तों यश्व में आपके दोस्त या फिर स्रयोगी कोई बढ़िया योजना बना कर आपके इन दिनों को खुश्णुमा कर देगा यश्व में आप कोई दिल टूटने से बजा सकते हैं दोस्तों काम काज की मोर्चे पर आपकी जो है कड़ी मेनत जरूर रंग लाएगी दोस्तों यश्व में साफ गोई से अपने मन की बात कहने से आप नो घबराएं वह दोस्तों यह दिन आपके जिवन में वसंद काल की तरह है रोमाने वह फिर प्यार से भरा रहेगा दोस्तों जहां सिर्फ आप और आपका जिवन साती का साथ होगा वह दोस्तों यह जो समय है आप पीले चावल बना कर गरिबों को बाटने से आपकी यह में आर्थिकिस् रहु और कितु ही जमेदार होते हैं यह में दोस्तों यह में आपको काला और शफेद अर्थास एक ही कंबल में दो रंग होना चाहिए तिसरा रंग नहीं होना चाहिए अर्था दोस्तों दो रंगी कंबल को अक्यश बार खुद पर से वार कर उसे मंदिर में या फिर कि लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को अधिक से दिक लाइक करें शेयर करें दान्य वाइब